जैहन साथ यो स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं सब्द भेद हिंदी व्याकन से समंदेत हमारी टेस्ट सीरीज निरंतर चल रही है और यहां तक हम पहुंच गए हैं सब्द भेद में हम तत्सम्त से समंदेत टेस्ट सीरीज आज आज आपको लेकर के आएं जो भी हमारे मित्र नए हैं उनसे निवेदन करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेए और वीडियो को लाइक करना है शेयर करना है स्टार करती हैं 아ज का यह वीडियो दोस्तो हमारा जो पहला प्रस्ण है कि सं सम, énergie कहें सभी ने उत्तर बताया होगा अँगला हमारा प्रश्ण है निम्न मैंसे रूड सब्ड कौन सा आपको रूड सब्ड बनाना है कि निम्न मैंसे रूड कौन है चार वेकल्प है उत्तर इसका सही होगा क्या, पसू क्या है पसू अंगला question है सब्द रचना की अधार पर बताईए कि कौन सा सब्द योग रूड है ज़दी से बताना है आपको तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तो जलज यह जो सब्द है यह योग रूड सब्द है अंगला प्रस्ण है निम्न मेंसे रूड सब्द कौन सा है ज़दी से बताई कमेंट में इसका सही उत्तर हो जाएगा बैभाव यह रूड सब्द है अंगला question है परिच्छा सब्द निम्न बर्गों मेंसे किस बर्ग में आता है ज़दी से बताई कमेंट में कोई से बर्ग में आता है परिच्छा तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तो तत्सम परिच्छा सब्द तत्सम बर्ग में आता है अगला प्रस्ण जिन सब्दों की उत्पत्ती का पता नहीं चलता उन्हें कहा जाता है उन्हें क्या कहा जाता है जल्दी से कमेंट में आपको लिखना है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तत्सम जिन सब्दों की उत्पत्ती का पता नहीं चलता उन्हें क्या कहा जाता है तो उन्हें कहा जाता है दोस्तों दे सच क्या कहा जाता है जिन सब्दों की उत्पत्ती का खंड हो सकें, उन्हें क्या कहते हैं, कई सार तक खंड हो जाएं, उन्हें क्या कहते हैं, जल्दी से कमेंट में लखें, उत्तर सही हो जाएगा योगेक, क्या कहते हैं, अगला प्रस्न है नीचे दिये विगल्पों में से तदभाव सब्द का चैन कीजिए, आपको तदभाव अगला प्रश्न है प्रियोग के आधार पर सुक्ष में अंतर व्यक्त करने वाले सब्द क्या पहलाएं जल्दी से बताएं चार विकल्प आपके सामने हैं इसका सही उत्तर हुगा विकल्ब नमर्द दो समान आर्थक त्रियोग की आधार पर दुख्ष मे अंतर बैक्ष करने वाले सब्द समान आर्थक घहलाते हैं जल्दी से पताएं योग के इत्रा कमसा है चार विकल्प में से इसका इति पर होगा पाट सालरफ और सब्द कामसा है पकरों नमर तो गोधूम गोधूम जो सब्द है वो तत्सम सब्द है अगला क्वेस्चन है योगरूर सब्द कौन सा है जल्दी से बताएं योगरूर बताना है आपको इसका सही उत्तर होगा दोस्तो लंबोदर लंबोदर जो सब्द है वो योगरूर सब्द है योगरूर तो आपन वर्सा विकलब नमर एक सही हो जाएगा वर्सा जो है उतर सत्सम सब्द है अगला क्वेस्चन है निमने मैंसे कौन सा सब्द तुर्की भासा का है जल्दी से बताएं तुर्की भासा का सब्द कौन सा है तो इसका सही उतर होगा विकलब नमर दो कैंची अगला क्वेस्चन है चाय किस भासा का सब्द है जल्दी से बताएं चाय तो उत्तर हो जाएगा चीनी चीनी भासा का सब्द है चाय और चाय उत्वादन में भी आंगे है चीनी तो याद रख लेना चाय में चीनी चाय चीनी सब्द है दसानन किस प्रकार का सब्द है जल्दी से आपको कमेंट में लिखना है इसका सही उत्तर होगा दोस्तो योगरूर दसानन जो है वो योगरूर परकार का सब्द होता है अंगला question है लोटा किस परकार का सब्द है कई बार पूछा गया है लोटा आपको बताना है किस परकार का सब्द है इसका सही उत्तर होगा देसज लोटा जो सब्द है वो देशज है अगला question है निमने मैंसे तत्सम सब्द छाट कर बताईए जल्दी से बताएं तत्सम तत्सम बताना है आपको तो इसका सही उत्तर क्या होगा उत्तर हो जाएगा दोस्तों बिकल्ब नमर चार गोटक, तत्सम सब्द है अगला question है निमने मैंसे तत्सम सब्द छाट कर बताईए तो जल्दी से बताएं तत्सम उत्तर हो जाएगा इसका विकल्ब नमर तेन, रोजनी तत्सम सब्द जो है वो क्या है, रोजनी अगला question है निमने मैंसे तत्सम सब्द छाट कर बताना है आपको तत्सम बताना जल्दी से चार विकल्प मैंसे इसका सही उत्तर हो जाएगा विकल्ब नमर एक छेत्र छेत्र जो सब्त है वो तत्सम सब्त है तत्सम सब्त बताना है आपको चार विकल्प आपके सामने मुझूद है तो इसने आपने बता दिया होगा कमेंट में उत्तर होगा कभॉपाथर, विकल्ग नमर कfire, कभॉपाथर सही है इसका निम्ने मैं से तक्सम सब्द चाट कर बताईए, जग्दी से बताईए तक्सम सब्द उत्तर हो जाएगा दोस्तो कर्म, विकल्प नमर चार, इसका सही हो जाएगा, जो कर्म है, वो सही है तत्सम सब्द क्या है, अचरज का आपको तत्सम सब्द पताना है, क्या होगा, कमेंटरिया आपको लिखना है, जड़ी से लिखें, इसका सही उत्तर होगा दोस्तो, विकल् अगला question है केला का तत्संसद आपको बताना है की एल सफ नमबर डो कदली केला का तत्सम होता है कदली अंगला क्वेश्चन है आस्रा का तत्सम सब्द क्या है जल्दी से कमेंट में बताएं इसका उत्तर होगा आस्रे आस्रा का तत्सम सब्द होगा आस्रे नेक्स्ट है कौन सा सब्द तत्सम नहीं है अब यहाँ पर चार बिकल्ब हैं तत्सम नहीं है बताना है तो कोई सा नहीं है इसका सही उत्तर होगा विकर नमबर एक आथ आथ जो है ये तत्सम नहीं है बाकि चार विकल्ब क्या है तत्सम है अगला हमारा प्रस्ण है एकस्त का तदभाव सब्द है एकस्त का तदभाव जलन का तदभाव सब्द है, जलन का तदभाव क्या होगा, देख दिया उत्तर हो जाएगा इसका बिकर नमबर ए, जलना, जलन का जो तदभाव सब्द होता है, वो क्या होता है, जलना, अंगला क्वेस्चन हैं दोस्तो, हलती, हलती का तदभाव सब्द आपको बताना है, चा हरित्रा. नेक्स्ट है wnو biton, का تत्समसद्द क्या होगा? जल्दी से बताएं चार बिकट्व में से एका हमें चाहन करना है, बिकट्व का तत्समसद्द भी हमें बताना है, तो इसका सही जो अत्तर होगा बहल दो बता बिकर्प नमर एक इसका सही हो जाएगा उप्टन का तत्सम सब्द खीर का तत्सम सब्द है ज़दी से बताएं खीर का तत्सम सब्द है उत्तर होगा विकल्फ नमर एक छीर खीर का तत्सम सब्द होगा छीर नेक्स्ट क्वेस्चन है बत्ती का तत्सम सब्द है तो बत्ती का तत्सम सब्दे क्या होगा आपको कमेंट में लिखना है उत्तर होगा वर्ति का बिकल्ब नम्मर चार इसका सही हो जाएगा बत्ती का तत्सम है ना अंगला क्वस्चन है दोस्तो ग्रंथी का ततभाव सब्द है आपको बताना है ग्रंथी का जो तदभाव सब्द है वो क्या है इसका सही उत्तर होगा विकल्प नमर एक गांट ग्रंथी का तदभाव जो सब्द होता है वो गांट होता है नेक्स्ट है अस्थी का तदभाव सब्द है अस्थी का तदभाव सब्द आपको बताना है क्या होगा अस्थी का आपने कमेंट में लिख दिया उत्तर देखते हैं हड़ी बिकल्प नमर एक इसका सही हो जाएगा अस्थी का तदभाव सब्द होगा हड़ी अगला हमारा प्र कर ततभवाव सब्द होता है. गोवर्द. अंगला प्रस्न है, इन में से कौन सा सब्द ततभवाव है? जल्दी से बताएं कौन सा सब्द ततभवाव है? चार बिकर में से एक काचेंग्री आपको करना है. जिसका जो शही उत्तर होगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा आपको तदभाव वताना है तो उत्तर होगा बेगर नमर चार दंध ब्रतस ब्रत्यू ये सब्द कैसे हैं सब्सम है और ये जो कंधा है वो क्या है सब्सम है तो यहाँ पर लोग हमने लगवग 37 प्रस्णों पर चर्चा की जो कि तदशम, सदभाव, रूड, योग और योग रूड से संबंदे थे आपको ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट के माद हम से बताना है वीडियो को जादा से जादा स्थियर करना है हिंदी व्याकरण से संबंदे तक अगर आप तयारी कर रहे हैं आपने पूरा वीडियो देखा है तो आपको संदी, समास, उपसर्प्रत्य, वर्नोमाला और भी बहुत सारे टेस्ट जरूर एक बार देना चाहिए क्योंकि आपको आकलन उसमें हो जाएगा कि आप से कितने कॉस्चन बनते हैं तो आप जरूर इसकी मैंने प्लेलिस्ट बना के रखी है उससे आप निकलें और पूरे के पूरे टेस्ट आपको देना है आपको टेस्ट सीरिज कैसी लगी कमेंट के मादम से बताना है और दोस्तो आपको अगर हमारे टेलिग्राम ग्रूप से जुड़ना है जहां पर हम सारी की सारी पीडियेप उपलब्द करवाते हैं तो आपको सर्च करना होगा टेलिग्राम ग्रूप एप में IAS Study Trick आप सर्च करेंगे तो आपको ग्रूप मिल जाएगा और आप जोईन हो सकते हैं बहाँ पर मैं सारी की सारी जो पीडियेप लिंक हैं बहाँ पर उपलब्द करवाता हूँ और फेस्बुक से भी आप जोड़ सकते हैं फेस्बुक ग्रूप से Study Trick आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा या Self Study Classes आप करेंगे तो आपको ग्रूप मिल जाएगा या सुमित कुमार जयन आप सर्च करेंगे तो आप हमसे फेस्बुक से भी जोड़ सकते हैं तो दोस्तों आपको वीडियो कैंसा लगा कमेंट के मादनें से बताएं और इस वीडियो को सेर ज्यादा सिजाना करें आज के लिए वस इतना ही जयन